पीआईएल में आज हम नया टॉपिक देखते हैं, विधिक सहायता का भारत में इतिहास। विधिक सहायता legal aid के संबंध में आपके बहुत से क्वेश्चंस आते हैं पीआईएल में और हिस्टोरिकल background के संबंध में भी कई बार क्वेश्चंस पूछा जाता है। तो विधिक सहायता का अर्थ वगैरह और उसकी आगे किस तरह से और अवेलेबल करवाया जाना है और संविधान में क्या-क्या प्रावधान है, अन्य कानूनों में विधिक सहायता के संबंध में क्या प्रावधान है, वे सब हम आगे वीडियो में बहुत अच्छे से पढ़ेंगे। तो विधिक सहायता का एक फौरी तौर पर मैं आपको अर्थ बताती हूँ कि विधिक सहायता क्या है। आगे हम जब टॉपिक इसका करेंगे कि उसका अर्थ वगैरह वो चैप्टर करेंगे तो हम और अच्छे से और जूरिस्ट ने इसकी विधिक सहायता की परिभाषा दी है उन सबको करेंगे। एक बार सार रूप में मैं बताती हूँ आपको कि विधिक सहायता क्या है। यह एक्चुअल में उन व्यक्तियों को एडवोकेट उपलब्ध करवाना जो फीस देने में असमर्थ हैं। मतलब विधिक सहायता का अर्थ न केवल न्यायालय में मामलों के प्रतिनिधित्व से है, बल्कि इसमें उनके कुछ समझौते करवाना, उनके अधिकार और दायित्वों के बारे में उन्हें जानकारी देना और निर्धन और गरीब लोगों को विधिक और संवैधानिक अधिकारों का संरक्षण सुनिश्चित कराना, ये सब विधिक सहायता में सम्मिलित होते हैं। तो एक्चुअल में इसका उद्देश्य है, कोई निर्धन व्यक्ति है, कोई असहाय व्यक्ति है, कोई स्त्री, बच्चे, उनका शोषण और अत्याचार के विरुद्ध उपलब्ध उनको उपचार उपलब्ध करवाना और केवल गरीबी के कारण उन्हें विधि का संरक्षण न मिले ऐसा नहीं होने देना, ये सब विधिक सहायता है। यानी दूसरे शब्दों में हम कह सकते हैं जो कि जस्टिस भगवती जी ने कहा है कि विधिक सहायता का अर्थ समाज को इस प्रकार की व्यवस्था उपलब्ध कराना जहां न्याय प्रशासन की मशीनरी आसानी से उपलब्ध हो तथा उन व्यक्तियों को पहुंच से दूर नहीं होना चाहिए जो विधि द्वारा प्रदत्त अधिकारों को एनफोर्समेंट कराने के लिए आते हैं। तो इस तरह से आ, ये सब हमने विधिक सहायता का अर्थ पढ़ा है। अब हम देखते हैं कि विधिक सहायता का इतिहास भारत में कैसा रहा। हिस्टोरिकल background में इंग्लैंड का वगैरह भी आपके इस इतिहास बताया गया है। हम अभी यहाँ भारत के इतिहास को देखते हैं कि भूतपूर्व जो प्राइम मिनिस्टर थी हमारी इंदिरा गांधी जी, उन्होंने कहा था कि गरीब लोगों की अपेक्षा अमीर वर्ग के लोगों को कानून का संरक्षण बहुत आसानी से मिल जाता है।
तो इस स्थिति को अंग्रेज़ों की न्यायिक व्यवस्था माना गया था और इस बात की आवश्यकता महसूस की गई थी कि लोग विधि को अपना आ, मित्र समझे, शत्रु न समझे और विधि में अपनी आस्था रखें कि अगर विधि है हमारे साथ तो हमें अपने अधिकारों से कोई वंचित नहीं रख सकता। ये विधि में आस्था है। तो भारत में विधिक सहायता का इतिहास बहुत ही पुराना है। हमारी पौराणिक न्याय व्यवस्था में भी जो गरीब और निर्बल है उसकी सहायता करना और युक्तियुक्त न्याय, विधि की नैतिकता, इन सबको शामिल किया गया था। और यह माना जाता था कि विधि की सहायता से एक अशक्त व्यक्ति भी सशक्त व्यक्ति पर विजय पा सकता है, लेकिन यह विजय तभी हो सकती है जब विधि, विधिक सहायता यानी विधि की सहायता उसे मिले। अंग्रेज़ी शासनकाल में सर्वप्रथम बंबई के गवर्नर अंगियर ने 8 अगस्त 1672 में भारत की गरीब जनता को समान और निःशुल्क न्याय दिलाने के लिए कुछ कदम उठाए थे। लेकिन उस समय वॉरेन हेस्टिंग ने न्याय शुल्क की व्यवस्था को शुरू किया था। कॉर्नवालिस ने सत्रह में अब इस योजना को इसे समाप्त करके विधिक सहायता के क्षेत्र में अग्रता की भूमिका निभाई थी। लॉर्ड विलियम बेंटिंक और मैकाले ने भी इस दृष्टि से कुछ कार्य किए थे। मैकाले का नाम क्योंकि जो हमारी भारतीय दंड संहिता है, दंड व्यवस्था वगैरह, ये सब मैकाले के ही दृष्टिकोण पर निर्भर थी। तो मैकाले का कहना था कि यदि न्याय समानता के आधार पर सभी को बिना किसी भेदभाव के सुलभ न हो तो सभी को समान सुरक्षा नहीं मिल सकती। यानी अगर समानता से न्याय नहीं है तो सामाजिक सुरक्षा भी की भी गारंटी नहीं हो सकती। 1925 में रेकिन कमेटी ने अपनी रिपोर्ट में कहा था कि भारतीय न्याय व्यवस्था का सबसे बड़ा दोष है कि मुकदमेबाजी इतनी खर्चीली है कि केवल धनी व्यक्ति ही न्यायालय में जा सकता था। और वाकई में इस कमेटी की जो रिपोर्टिंग की गई थी एक बहुत ही प्रभावी रिपोर्टिंग की गई थी और यह रिपोर्टिंग के ये जो शब्द थे कि मुकदमेबाजी इतनी खर्चीली है कि धनी व्यक्ति ही न्यायालय में जा सकता है, यह सेंटेंस आज के परिप्रेक्ष्य में भी उतना ही सही साबित हो रहा है। तो विधिक सहायता के प्रश्न पर भारत के लोगों का ध्यान इंग्लैंड की रेस्टक्लिफ कमेटी द्वारा मई 1945 में प्रस्तुत किए गई रिपोर्ट पर गया। इस रिपोर्ट में इंग्लैंड के संबंध में मुख्य रूप से निम्नलिखित सिफारिशें की गई थी। ये सिफारिशें हैं। विधिक सहायता सभी न्यायालयों में इस तरह उपलब्ध होनी चाहिए कि इसकी आवश्यकता वाले सभी व्यक्ति से प्राप्त कर सके। यानी जिनको विधिक सहायता प्राप्त होनी चाहिए, जिन्हें इन, इसकी आवश्यकता उन्हें यह उपलब्ध होनी ही चाहिए। विधिक सहायता के प्रावधान केवल निर्धन के रूप में वर्गीकृत किए गए व्यक्तियों के रूप में सीमित नहीं होनी चाहिए। अपितु इसमें अन्य वर्ग के लोगों को भी शामिल करना चाहिए। यानी कि सिर्फ़ निर्धन व्यक्ति ही नहीं, अन्य ऐसे व्यक्ति जो कि न्याय पाने के न्याय पाने में असमर्थ है। भले ही वो हो सकता है निर्धन ना हो, लेकिन भी असहाय होते हैं। जैसे कि एक अच्छे परिवार की कोई स्त्री है, वो अपना न्याय पाने में असमर्थ है तो उसकी भी सहायता करना, वो भी विधिक सहायता होगी। उसे अपने अधिकारों के प्रति जागरूक करना, उसे अपने अधिकार दिलाना। इस इस तरह से उसकी इस कमेटी की ये सिफारिश थी। नेक्स्ट हम देखते हैं, इस कमेटी ने यह सिफारिश की कि वह निर्धन जो कुछ भी भुगतान नहीं कर सकते, उन्हें मुफ़्त विधिक सहायता मिलनी चाहिए। नेक्स्ट है, विधिक सहायता योजना का खर्च सरकार द्वारा वहन किया जाना चाहिए। नेक्स्ट, बैरिस्टरों व सॉलिसिटर्स को उनकी सेवा के लिए पर्याप्त पारिश्रमिक मिलना चाहिए। और अंतिम सिफारिश थी रेस्क्लिफ कमेटी की कि देश के सभी नगर और कस्बों में विधिक सहायता केंद्रों की स्थापना की जानी चाहिए। तो रेस्क्लिफ कमेटी की रिपोर्ट पेश किए जाने के बाद ही बम्बई लीगल एड सोसाइटी ने 1949 में इस रिपोर्ट की ओर सरकार का ध्यान आकर्षित किया और भारत में भी इस प्रकार की कमेटी नियुक्त करने का सुझाव दिया गया। तो इस तरह से भारत में इसका background काफ़ी लंबा रहा, लेकिन स्वतंत्रता के बाद इसमें बहुत अधिक चेंजेस आए और काफ़ी ऐसे प्रावधान सीआरपीसी में, सीपीसी में और यहाँ तक कि संविधान में इतने प्रावधान किए गए विधिक सहायता को लेके कि वाकई में अब ऐसी स्थिति है कि गरीब और निसहाय और निशक्त व्यक्तियों के को अपने संवैधानिक अधिकार प्राप्त करने के लिए विधिक सहायता के प्रावधानों की कोई कमी नहीं है। नेक्स्ट वीडियोस में हम भारत में नियुक्त विभिन्न समितियाँ जो विधिक सहायता के संबंध में प्रावधान करने के लिए कारगर साबित हुई, उन सबको हम पढ़ेंगे।
और फ्रेंड्स, इसके विधिक सहायता के आगे और मैं अच्छे अच्छे वीडियोस डालती रहूँगी, उन सबके टच में रहिएगा। Thank you so much.